अध्याय नो परम गुहिय ज्यान श्री भगवान ने कहा हे अर्जुन चुकि तुम मुझसे कभी ईश्या नहीं करते इसलिए मैं तुम्हें यह परम गुहिय ज्यान तथा अनुभूती बतलाऊंगा जिसे जानकर तुम संसार के सारे क्लेशों से मुक्त हो जाओगे यह ज्यान सब विद्याओं का राजा है जो समस्त रहस्यों में सरवाधिक गोपनिय है यह परम शुद्ध है और चुकि यह आत्मा की प्रत्यक्ष अनुभूती कराने वाला है अतह यह धर्म का सिध्धान्थ है यह अविनाशी है और अत्यंत सुखपूर्वक संपन्न किया जाता है यह परंतप जो लोग भक्ती में शद्धा नहीं रखते वे मुझे प्राप्त नहीं कर पाते अतह वे इस भोते जगत में जन्मम्रत्य के मार्ग पर वापिस आते रहते है यह संपूर्ण जगत मेरे अव्यक्त रूप द्वारा व्याप्त है समस्त जीव मुझ में है किन्तु मैं उनमें नहीं हूँ तथा पी मेरे द्वारा उत्पन सारी वस्तुएं मुझ में इस्थित नहीं रहती जरा मेरे योग ऐश्वर्य को देखो यद्यपी मैं समस्त जीवों का पालक हूँ और सर्वत्र व्याप्त हूँ लेकिन मैं इस विराठ अपिव्यक्ति का अंश नहीं हूँ क्योंकि मैं स्रष्टि का कारण स्वरूप हूँ जिस प्रकार सर्वत्र प्रवहमान प्रबल वायू सदैवाकाश में स्थित रहती है उसी प्रकार समस्त उत्पन प्राणियों को मुझ में स्थित जानो एक उन्ति पुत्र कल्प कांत होने पर सारे प्राणी मेरी प्रकृति में प्रवेश करते हैं और अन्य कल्प के आरंब होने पर मैं उन्हें अपनी शक्ती से पुन्हें उत्पन्न करता हूँ संपूर्ण विराट जगत मेरे अधीन है यह मेरी इच्छा से बारंबार सुतह प्रकट होता रहता है और मेरी ही इच्छा से अंत में विनश्ट होता है यह धनन्जय यह सारे कर्म मुझे नहीं बांध पाते हैं मैं उदासीन की भाती इन सारे भावतिक कर्मों से सदय विरक्त रहता हूँ हे कुंति पुत्र यह भावतिक प्रकर्ती मेरी शक्तियों में से एक है और मेरी अध्यक्षता में कारे करती है जिससे सारे चर तथा अचर प्राणी उत्पन्न होते हैं इसके शासन में यह जगत बारंबार स्रजित और विनश्ट होता रहता है जब मैं मनुष्य रूप में अवतरित होता हूँ तो मूर्ख मेरा उपहास करते हैं वे मुझ परमेश्वर के दिव्य सभाव को नहीं जानते जो लोग इस प्रकार मोह ग्रस्थ होते हैं वे आसुरी तथा नास्तिक विचारों के प्रतियाक क्रश्ट रहते हैं इस मोह ग्र करती के संरक्षन में रहते हैं वे पूर्णता भक्ति में निमग्न रहते हैं क्योंकि वे मुझे आदी तथा विनाशी भगवान के रूप में जानते हैं ये महात्मा मेरी महिमा का नित्य कीर्थन करते हुए दड़ संकल्प के साथ प्रयास करते हुए मुझे नमस्कार करते हुए भक्ति भाव से निरंतर मेरी पूजा करते हैं अन्य लोग जो ज्ञान के अनुशिलन द्वारा यग्य में लगे रहते हैं वे भगवान की पूजा उनके अद्वय रूप में विविद रूपों में तथा विश्व रूप में करते हैं किन्तु मैं ही कर्मकांड मैं ही य थास्षे ठथा पिता मैं हुँ मैं गे सुद्धी करता तथा ओंकार हुँ मैं रिगवेद सामवेद तथा जुभवेद भी हुँ मैं ही लक्षे, पालन करता, स्वामी, साक्षी, धाम, शरनिस्थली तथा त्यंत प्रिय मित्र हूँ मैं स्रिष्टी तथा प्रलय, सबका आधार, आश्रय तथा अविनाशी बीज भी हूँ हे अर्जुन, मैं ही ताप्रदान करता हूँ, और वर्षा को रोगता तथा लाता हूँ, मैं अम्रत्य हूँ और साक्षा अत्मरत्यू भी हूँ, आत्मा तथा पदार्थ दोनों मुझही में हैं जो वेदुं का ध्यन करते तथा सोमरस का पान करते हैं, वे स्वरग प्राप्ति की गवेशना करते हुए अप्रित्यक्ष रूप से मेरी पुजा करते हैं वे पाप कर्मों से शुद्ध होकर इंद्र के पवित्र स्वर्गिक धाम में जन्म लेते हैं जहां वे देवताओं का सा आनंद भोगते हैं इस प्रकार जब वे विस्तित स्वर्गिक इंद्रिय सुप को भोग लेते हैं और उनके पुन्य कर्मों के फल शीन हो जाते हैं तो वे इस मृत्यू लोक में पुन्ह लोट आते हैं। इस प्रकार जो तीनों वेदों के सिध्धानतों में दड़ रहकर इंद्रिय सुप की गव करते हैं। उनकी जो आवशकताई होती हैं उन्हें मैं पूरा करता हूं और जो कुछ उनके पास है उसकी रक्षा करता हूं। एकुंति पुत्र जो लोग अन्य देवताओं के भक्त हैं और उनकी शद्धा पूरवक पुजा करते हैं वास्तव में वे भी मेरी ही पुजा करते हैं किन्तु वे यह तुटी पूरवक धंसे करते हैं मैं ही समस्त यग्यों का एक मात्र भोक्ता तथा स्वामी हूँ, अत्य जो लोग मेरे वास्तविक दिव्य सभाव को नहीं पहचान पाते, वे नीचे गिर जाते हैं। जो देवताओं की पूजा करते हैं, वे देवताओं के बीच जन्म लेंगे, जो पितरों को पूजते हैं, वे पितरों के पास जाते हैं, जो भूत प्रेतों की उपासना करते हैं, वे उन्हीं के बीच जन्म लेते हैं, और जो मेरी पूजा करते हैं, वे मेरे साथ निवास करत करते हैं यदि कोई प्रेम तथा भक्ति के साथ मुझे पत्र पुष्प फल या जल प्रदान करता है तो मैं उसे सुईकार करता हूं हे कुंति पुत्र तुम जो कुछ करते हो जो कुछ खाते हो जो कुछ अर्पित करते हो या दान देते हो और जो भी तपस्या करते हो उसे मु इस सन्यास योग में अपने चित्त को इस्थिर करके तुम मुक्त होकर मेरे पास आ सकोगे। मैं ने तो किसी से द्वेश करता हूँ, नहीं किसी के साथ पक्षपात करता हूँ, मैं सबों के लिए संभाव हूँ, किन्तु जो भी भक्ति पूर्वक मेरी सेवा करता है, वह मेरा मित्र है, मुझ में इस्थित रहता है, और मैं भी उसका मित्र हूँ। यदि कोई जगन्य से जगन्य कर्म करता है किन्तु यदि वह भक्ति में रत रहता है तो उसे साधू मानना चाहिए क्योंकि वह अपने संकल्प में अडिक रहता है वह तुरंत धर्मातना बन जाता है और इस्थाई शान्ति को प्राप्त होता है हे कुंति पुत्र निडर होकर घोशना कर दो कि मेरे भक्त का कभी विनाश नहीं होता है हे पार्त जो लोग मेरी शरण ग्रहन करते हैं वे भले ही निम्न जन्मा इस्तरी वैश्य तथा शूद्र क्यों नहों वे परमधाम को प्राप्त करते हैं फिर धर्मात्मा ब्रहमनों भक्तों तथा राज रिश्यों के लिए तो कहना ही क्या है अतै इस शनिक दुख में संसार में आ जाने पर मेरी प्रेमा भक्ति में अपने आप को लगाओ अपने मन को मेरे नित्य चिंतन में लगाओ मेरे भक्त बनो मुझे नमस्कार करो और मेरी ही पूजा करो इस प्रकार मुझ में पूर्ण तया तल्लीन होने पर तुम निश्चित रूप से मुझको प्राप्त होगे